लेकिन ये ऐसा मक, ऐसा मसला है, इस पे ये लाइन बोलनी बड़ी आवश्यक है। तमाम ऐसे आपको कन्विक्शन दिखा दूंगा रेप केसेस में, खासकर पॉक्सो में, जहां पीड़िता का बयान अपने आप में पूरी तरह से साक्ष्य माना गया है। डीएनए टेस्ट को दरकिनार करते हुए कोर्ट ने उसको सजा दी है जो आरोपी है।
I said it I said it on record कि ऐसा होता है।
अब आते हैं मेन मुद्दे में।
जी जी जी।
यस, हाँ बिल्कुल। अब मेन मुद्दे पे आते हैं। आप याद करिए, यही समाजवादी पार्टी के अखिलेश यादव 2024 के लोकसभा में कह रहे थे नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री नहीं बनेंगे, बन गए। मैं आपके चैनल पे कह रहा हूं, हरियाणा में और कश्मीर में समाजवादी पार्टी का क्या अस्तित्व है, इनकी क्या हैसियत है? कुछ नहीं। हम तो वहां सरकार बना के दिखाएंगे और नया कीर्तिमान बनाएंगे, हरियाणा में हैट्रिक लगाएंगे। इसलिए जब आप वहां है ही नहीं तो कोई औचित्य नहीं है उस पर आप बात करें। लेकिन बड़ी बात क्या है, अखिलेश यादव की राजनीति है मुसलमानों से प्यार, हिंदुओं पर वार। हिंदुओं के लिए वो ये कहते हैं कहीं कंकड़ रख दो, कहीं एक झंडा लगा दो, मंदिर बन जाता है। हमारी भावनाओं को रोज आहत करते हैं, लेकिन मुसलमानों के लिए जालीदार टोपी पहन के आप देखिए, अखिलेश यादव हिंदू हैं, लेकिन इफ्तार पार्टी मुख्यमंत्री आवास पे चलती थी जब ये मुख्यमंत्री थे। मतलब आपको मुसलमानों का वोट चाहिए, हिंदुओं का नहीं, और इसीलिए आपके नेता ऐसे बयान देते हैं।
Okay Ameeq Jamai, okay Ameeq Jamai has a right to reply, Ameeq Jamai has a right to reply.
और मैं आज डंके की चोट पे कहता हूं, वो दिन दूर नहीं। अभी जी बस ये बात कह के अंत करूंगा, मैं अंत करूंगा।
जी।
हिंदू हिंदू एक हो जाएंगे, हिंदू जब एकजुट होके वोट डालेंगे ना, अंडा सीट आएंगी इनकी, इनके नेस्त नाबूद कर देंगे इनको हिंदू, देखिएगा।
लेकिन गौरव, अगर जब आप ये बात बोलोगे और जब महबूब अली या फिर मरियम आलम एक बात बोलेंगी तो उसमें फर्क क्या रह जाएगा? कि आप बोलेंगे हिंदू एक हो जाएगा, वो बोलेगा कि वोट जिहाद होगा, तो फर्क क्या है दोनों के अंदर?
उसमें फर्क यह है, उसमें फर्क बता देता हूं।
एक ही बात है ना फिर तो।
नहीं ना, मैं आपको फर्क बताता हूं ना, एक बात नहीं है,
आप बोलते हैं हिंदू एकजुट हो जाए, वो बोलेंगे मुस्लिम एकजुट हो जाए, नहीं एक ही बात हो गई ना, एक्शन का रिएक्शन आप कर रहे हैं।
बिल्कुल भी नहीं है ना, एक बात नहीं हुई, नहीं नहीं बिल्कुल एक बात नहीं, मैं आपको बताता हूं क्या, मैं अपनी
ओके अमीक जमई, अमीक जमई, अमीक जमई, नहीं एक सेकंड, एक सेकंड, गौरव गौरव गौरव,
देखिए
बात कर लूं पूरी,
अमीक जमई की टर्न है, मेरा निवेदन है अमीक जमई।
आदरणीय मुख्यमंत्री जी, आदरणीय आदर आदरणीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी रोज बोलते हैं, बटोगे तो कटोगे, बटोगे तो कटोगे।
ठीक है, ठीक
क्या मुसलमानों को जोड़ने की बात कर रहे हैं आप? आप जाहिर सी बात है कि आप धार्मिक ध्रुवीकरण कर रहे हैं चुनावी राजनीति के लिए। आप हरियाणा कश्मीर हार रहे हैं, इसमें हमारी क्या गलती है? आपने कश्मीर को तहस नहस किया, आपने उसका राज्य का दर्जा छीना, आपने कश्मीरियत दफन कर दी, आपने इंसानियत दफन कर दी एक मित्र के लिए कि कैसे कश्मीर की जमीनें कब्जा हो जाए दोस्त के लिए। आपने वहां पे जो है पूरा कश्मीर बर्बाद कर दिया। अब हारने जा रहे हो तो उसके लिए माननीय अखिलेश यादव जी जिम्मेदार हैं। हमारा सिर्फ यही कहना है गौरव भाटिया जी, समाजवादी लोग धर्म जाति की राजनीति नहीं करते हैं। पीडीए जो है पिछड़ा, अन्य पिछड़ा वर्ग, दलित समाज, अल्पसंख्यक मिला के अस्सी परसेंट होता है।
लेकिन लेकिन अमीक जमई, ये जो अप्रैल 2024 में बयान दिया था आपकी नेत्री मरिया आलम, मरिया आलम ने, मरिया
अस्सी परसेंट लोग माननीय अखिलेश यादव जी के साथ में है,
नहीं, मैं कुछ
आलम ने ये क्यों कहा
साथ में है
बताता हूं
था कि वोट जिहाद कीजिए, चुपचाप वोट जिहाद कीजिए, ये क्यों कहा था?
अस्सी परसेंट समाज।
अब आप कह रहे हैं कि महबूब अली की आप
अमीश जी मैं एक उत्तर देना
बेशक बिल्कुल।
पहले की बाइट देखिए उन्होंने क्या बोला था और अब क्या बोला है। ये बोला कि नहीं बोला कि अब मुस्लिम आबादी बढ़ गई है, 2027 में इनकी सरकार जाएगी और हमारी सरकार आएगी इंशाअल्लाह, ये बोला कि नहीं बोला?
नहीं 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 नहीं। मैंने अमित, उन्होंने ये कहा कि ये भा नहीं नहीं, उन्होंने कहा, नहीं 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 नहीं, उन्होंने ये कहा ये भाजपाई आरएसएस वाले आएंगे झोला लेकर, कहेंगे एक मुसलमानों की आबादी बढ़ रही है, कहेंगे इस्लामी राज आ जाएगा, ये बातें समझाएंगे।
तो आप ही के आप
वो कह रहे हैं
सुनिए, मैं उत्तर दे
ही के
बीजेपी आरएसएस के
दूंगा
प्रवक्ता ने, आप
कॉन्टेक्स्ट में
अमीश जी।
ही के प्रवक्ता ने पहले बोला कि हम इस बयान से सहमत नहीं है। सुनील यादव बयान सुन लीजिए उनका,
ये बयान है ही नहीं। महबूब अली साहब ऐसे समाजवादी सच्चे कट्टर नेता हैं, वो वो धर्म जाति में विभेद नहीं करते हैं Amish Devgan ji.
उन्होंने बोला मैं अपने बयान से सहमत नहीं हूं। ये तो लेट आपको रियलाइज हो रहा है फिर। Okay Gaurav, okay Gaurav Bhatia, that okay Gaurav Bhatia, Gaurav Bhatia quick reply, then then Anand Dubey and Subhrashtra. Okay Gaurav
देखिए अमीश जी, आपने मुझसे एक बात कही, आपने कहा कि फर्क क्या है। फर्क ये है, मैं आपको बता दूं, जो भारतीय है, खासकर हिंदू है, वो देश के लिए अपना सर कटवा देगा, लेकिन अब हिंदू तैयार नहीं है कि सर तन से जुदा के नारे लगे और सर तन से जुदा हो जाए। ये फर्क है। मोदी जी ने मुसलमानों के लिए क्या किया है मैं आपको बताता हूं, साथ में लेके चलने का जज्बा है। प्रधानमंत्री आवास योजना 33% मुस्लिम लाभार्थी, किसान सम्मान निधि 37% मुस्लिम किसान, मुद्रा योजना 37%, उज्ज्वला योजना 36%।
जी,
ये आंकड़ा इसलिए दिया, आज पूछना ये चाहिए अमीश जी, ये क्यों है कि कब्रिस्तान के लिए आपके पास रुपया होता था, शमशान घाट के लिए नहीं। आतंकवादी अगर मुसलमान निकल जाए तो आप कहते थे ये झूठा फंसाया गया है, उच्च न्यायालय ने लताड़ लगाई। अभी मोहित खान की बात हो रही थी, अखिलेश यादव जो आरोपी है उसके साथ खड़े रहे, पार्टी से निष्कासित नहीं कर पाए। एक मौलाना नजीर था, मुजफ्फरनगर दंगे का आरोपी था, चार्टर प्लेन भेज के उसको बुलाया। इन सारी बातों में आपको मालूम है समानता क्या है? मुसलमान अगर मुसलमान है तो वो हिंदू का गला काट दे, आतंकवादी बन के बम ब्लास्ट कर दे, अखिलेश यादव की जालीदार टोपी को खून की छींटों से रंग दे, कोई फर्क नहीं पड़ता है।
अच्छा ये बताओ कि राम रहीम से आपको इतना लगाव क्यों है?
केवल और केवल उनको चाहिए वोट, और इसीलिए मैंने कहा वोट की चोट जनता देगी, अखिलेश यादव हो चाहे rahul gandhi हो, इन सबको इनकी हैसियत पता चल जाएगी।
राम रहीम से भारतीय जनता पार्टी को इतना लगाव क्यों है?
विवेक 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 विवेक, क्या आपको लगता है कि ये वोट जिहाद 2024 के लोकसभा चुनाव में हुआ है जो Devendra Fadnavis बात बोल रहे हैं? अरविंद सावंत के केस में मानखुर्द खुद बूथ नंबर पे धुले लोकसभा सीट पर
देखिए, बात वोट जिहाद की नहीं है। कम्युनिटीज इस देश में, इस देश में जी नहीं नहीं, मैं बताता हूं अब आपको। इसको वोट जिहाद, जिहाद शब्द यूज करके हम असल में नहीं नहीं वो ठीक है।
14 लोकसभा सीटों में महाराष्ट्र में हुआ है ये।
देखिए जिहाद शब्द यूज करके हम इसको एक गलत रंग दे रहे हैं, मेरा मानना है। कम्युनिटीज को, लोगों को यह निर्णय करने का अधिकार है मुल्क में कि कौन सी पार्टी उनके लिए अच्छी है, कौन सी बुरी। एक समय था जब यहाँ पे जितने भी हमारे S C S T voters थे, खासकर एस सी वोटर्स थे, जाटव कम्युनिटी खासकर, वो बहुजन समाज पार्टी से और मायावती जी से लगाव रखती थी। एक तरफा वोट पश्चिमी उत्तर प्रदेश का उधर जाता था। बैकवर्ड कम्युनिटीज के दो नेता जो जो उठ करके उभरे नेशनल लेवल पे, माननीय मुलायम सिंह यादव जी और Lalu Prasad, they were the champions. और ए, ए, और जब पूछा गया लालू प्रसाद जी से, जब उनका कार्यकाल खत्म हुआ मुख्यमंत्री का, कि आपकी अचीवमेंट है क्या, ये प्रश्न पूछा उनसे, तो उन्होंने बोला मेरी एक अचीवमेंट ये है कि सोशल जस्टिस में अब बाबू साहब की बराबरी हम भी कर सकते हैं। तो communities have a right to decide कौन सी पार्टी उनके लिए अच्छी है बुरी है। भाई मेन बात तो यह है कि मुसलमान इस देश का ऐसा सोच क्यों रहा है कि एक पर्टिकुलर पार्टी उनके लिए अच्छी नहीं है या उनके आने पर अन्याय होगा मुसलमानों के साथ।
नहीं, एक सवाल है विवेक भाई। नहीं, विवेक विवेक जी, मैं आपको एक बात बताता
ये इसके ऊपर भी तो डिबेट हो। ये इसलिए क्योंकि भाजपा और संघ परिवार का नैरेटिव मुसलमानों को नीचा दिखा दिखाने का, माइनॉरिटीज के प्रति इनका एटीट्यूड, जिस तरीके का वक्तव्य ये देते हैं, जिस तरीके से इस्लाम पे, कुरान पे हमले होते हैं, जिस तरीके से प्रमोशन पॉलिसीज में एक तरफापन ये दिखाते हैं, उससे डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है मुसलमानों और माइनॉरिटीज के प्रति।
नहीं, और जो भगवत गीता पे हमले होते हैं वो कुछ नहीं है।
तो वो कंसोलिडेट होकर के एक तरफा वोट इनके खिलाफ देंगे। अब इसमें इसमें गलती आपकी है ना, बीजेपी की,
नहीं नहीं, एक तरफा कोई
मैं उत्तर देता हूँ,
आप क्यों नहीं बड़ा दिल दिखाते हैं?
किसी को वोट करे वो उसका अधिकार है, लेकिन नेता अगर बोले वोट जिहाद करे,
जी
नेता बोल रहे हैं ना वोट जिहाद करने के लिए,
नहीं, देखिए अब मैं वही, अब जिहाद शब्द आएगा, हम उसको एक गलत रंग दे रहे हैं कि जिहाद शब्द आ गया।
नहीं हम क्यों कैसे गलत रंग दे रहे हैं?
It is not the question of jihad.
वो नेता, ओके
हम कहते हैं लेफ्ट वाले, हम
ये लीजिए।
सुब्राष्ट्रा ये।
सर सर।
वाह।